Hello students, welcome to ApnaTeacher.com. This is Murtaza Haider, your mathematics instructor. और इस video में हम मैथ्स का कोई क्वेश्चन सॉल्व नहीं करेंगे। इस video में हम बात करेंगे कि कैसे हम आसानी से किसी भी नंबर को डिवाइड कर सकते हैं विदाउट यूजिंग Calculator. ओके, तो यही टाइटल मैंने रखा है इस video का कि इस video के अंदर हम बात करेंगे about simple tricks for division without calculator और विदाउट यूजिंग Calculator. तो देखिए, अमूमन होता क्या है कि अगर हम किसी छोटे नंबर से किसी को डिवाइड करते हैं, फॉर एग्जांपल अगर आपने किसी भी नंबर को डिवाइड करना है थ्री से, किसी भी नंबर को आपने डिवाइड करना है सिक्स से, किसी भी नंबर को आपने डिवाइड करना है फोर से, तो हमें अच्छा नहीं लगता कि हम उसके लिए Calculator इस्तेमाल करें। या कभी-कभार ऐसी सिचुएशन भी आ जाती है स्टूडेंट्स के लिए कि जब वो फॉर एग्जांपल मेडिकल कॉलेजेस के एंट्री टेस्ट की जब प्रिपरेशन करते हैं तो वहाँ पे Calculator अलाउड नहीं होता। आपने जो division करनी होती है वो आपने मैनुअली करनी है क्योंकि आपके पास कैलकुलेटर्स अलाउड नहीं होते। तो इस video के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप बड़ी आसानी से किसी भी नंबर को डिवाइड कर सकते हैं। सही। अच्छा, हमारा फोकस ये होगा कि हम यहाँ पे छोटे नंबर्स की बात करेंगे। आ, हम बात कर सकते हैं वन से लेकर टेन तक के नंबर्स। यानी अगर मैं आपको यहाँ पे ये नहीं बताऊंगा कि आपने मिसाल के तौर पे एक नंबर है आपके पास सेवन फिफ्टी थ्री, उसको अगर आपने डिवाइड करना है टू वन टू से, तो ये वाला मेथड मैं आपको नहीं बता रहा, मैं आपको बता रहा हूँ वो मेथड कि जिससे आप किसी भी आ, छोटे नंबर को डिवाइड करते हैं। सही है, छोटे नंबर से आप डिवाइड कर रहे होते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको यहाँ पे समझाने के लिए पहले कुछ बातें बताना चाहूँगा। आपको यहाँ पे कुछ नंबर्स याद रखने होंगे। आपने कौन-कौन से नंबर्स याद रखने हैं? मिसाल के तौर पे अगर आपने किसी भी नंबर को टू से डिवाइड करना है तो आपको याद क्या होना चाहिए? आपको याद होना चाहिए कि वन अपॉन टू जो है वो डेसिमल्स में ज़ीरो पॉइंट फाइव के इक्वल होता है। सही। अब अगर आपने ये याद रखना है कि किसी भी नंबर को अगर आपने थ्री से डिवाइड करना है तो उसके लिए भी आपको कुछ नंबर्स याद रखने होंगे। आपने क्या याद रखना होगा? आपने याद ये रखना होगा कि अगर आप वन को आप थ्री से डिवाइड करें, सो this is zero point three three three. अच्छा, ये तो आपके पास थ्री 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 चल रहा होता है, नॉन टर्मिनेटिंग नंबर्स हैं तो, लेकिन हम इसमें डेसिमल के बाद लेट से तीन डिजिट्स ले लेते हैं। सही। इसके अलावा आपको ये भी याद होना चाहिए कि टू अपॉन थ्री क्या होता है। टू अपॉन थ्री होता है आपके पास ज़ीरो पॉइंट सिक्स सिक्स सिक्स। ये भी आपके पास नॉन टर्मिनेटिंग नंबर्स है, ये आपके पास नंबर्स चलते जाते हैं, लेकिन हम यहाँ पे डेसिमल के बाद सिर्फ तीन डिजिट्स ले लेते हैं। सही। इसके अलावा आपको कुछ और नंबर्स याद होने चाहिए। ये बात हो गई आपके पास किसी भी नंबर को टू से या थ्री से डिवाइड करें। फोर से डिवाइड करने के लिए आपको कुछ नंबर्स याद होने चाहिए, which is one upon four, ये होता है ज़ीरो पॉइंट टू फाइव। इसके अलावा टू अपॉन फोर ये होता है आपके पास ज़ीरो पॉइंट फाइव, ये भी याद होना चाहिए।
और आपके पास थ्री अपॉन फोर, ये भी याद होना चाहिए आपको कि ये किसके इक्वल होता है, it is equal to zero point seven five. सही, ये हमने इस्तेमाल करने होंगे या हमने याद रखने होंगे in order to divide a number by four. Five के लिए भी बता देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल आपको याद रखना होना चाहिए कि वन अपॉन फाइव जो है वो ज़ीरो पॉइंट टू होता है, इसके अलावा टू अपॉन फाइव जो है वो ज़ीरो पॉइंट फोर होता है, three upon five zero point six होता है और four upon five zero point eight होता है। तो ये नंबर्स आपको याद होने चाहिए कि अगर आपने किसी भी नंबर को फाइव से डिवाइड करना है, सही, तो ये नंबर्स आपको कुछ जहन में होने चाहिए। तो अब हम देख लेते हैं कि हम कैसे किसी भी नंबर को डिवाइड करते हैं। पहले हम स्टार्ट ले लेते हैं टू से। टू की डिवीजन सबसे आसान है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूँ एक नंबर को जिस तरह से कि आपके पास एक नंबर है ट्वेंटी फाइव अपॉन टू, आपने इसको डिवाइड करना है। अच्छा, तरीक़ेकार क्या होगा? मैं क्या कर रहा हूँ कि मैं 25 को ब्रेक कर रहा हूँ। किस तरीके से? मैं इसको लिख सकता हूँ 24 प्लस वन। कैसे लिख सकते हैं हम इसको? 24 प्लस वन अपॉन टू। अच्छा, अब यहाँ पे आपके जहन में सवाल आ सकता है कि हमने इसको 25 को 24 प्लस वन में क्यों ब्रेक, आ, क्यों ब्रेक करा है? हम इसको 23 प्लस टू में भी ब्रेक कर सकते थे या हम इसको किसी और नंबर में भी ब्रेक कर सकते थे। तो आप क्या करें, आप ये देखें कि 25 से क्लोजेस्ट नंबर जो कि 2 का मल्टीपल है दैट इज 24, तो मैंने इसको क्या करा, 24 प्लस वन में ब्रेक करा है। उसके बाद आप क्या करें, इसको अलग से डिवाइड करें, इसको आप अलग से डिवाइड कर दें, तो होगा कि आपके पास कि जब आप 24 को 2 से डिवाइड करेंगे आपके पास आएगा 12, फिर आप एक डेसिमल लगा दें और वन अपॉइंट टू मैंने आपको बताया कि इसके इक्वल होता है पॉइंट फाइव की, तो ये हो जाएगा आपके पास 12.5। इसका मतलब 25 अपॉन टू को आप डिवाइड करेंगे, आंसर आएगा 12.5। एक और नंबर देख लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास एक नंबर को जिस तरह से है, फॉर एग्जाम्पल 31 अपॉन टू, तो इसको हम कैसे कर सकते हैं? इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, अगेन हमने 31 को ब्रेक करना होगा और 31 को हमने ब्रेक करना होगा ऐसे नंबर में कि जो क्लोजेस्ट टू का मल्टीपल हो। तो क्लोजेस्ट टू का मल्टीपल 30 है, आप इसको ब्रेक कर लें 30 प्लस वन में, और ये रहा आपके पास अपॉन में टू एज इट इज़। फिर आप क्या करें, इसको अलग से डिवाइड कर दें, 30 को आप 2 से डिवाइड करें और 1 को आप 2 से डिवाइड कर दें। तो 30 को आप 2 से डिवाइड करेंगे तो आपके पास आएगा 15, फिर आप डेसिमल लगा दें और वन अपॉइंट टू आपके पास क्या है, 0.5। इसका मतलब क्या है कि इसका आंसर आ जाएगा आपके पास 15.5।
ओके, चलें, ये हमने बात कर ली कि अगर हमने किसी भी नंबर को टू से डिवाइड करना हो तो कोई भी नंबर अगर आपके पास है, आप मुख्तलिफ नंबर्स की प्रैक्टिस कर सकते हैं और आप एक कमांड हासिल कर सकते हैं कि कैसे आप किसी भी नंबर को आसानी से टू से डिवाइड कर सकते हैं। और जब कभी भी आप किसी भी होल नंबर को टू से डिवाइड करते हैं तो हमेशा अगर वो परफेक्टली उससे डिवाइड हो रहा है तो आपके पास जो अगर आ, उसका मल्टीपल है तो परफेक्टली डिवाइड हो जाएगा, और अगर मल्टीपल नहीं है यानी ऑड नंबर है तो आपके पास आंसर पॉइंट फाइव करके आएगा। ये हमेशा टू के डिवीजन में होता है। सही। अब हम देख लेते हैं कि थ्री को हम कैसे डिवाइड कर सकते हैं। आसान नंबर से स्टार्ट कर लेते हैं। लेट्स से आपने डिवाइड करना है सेवन अपॉन थ्री। सही। अब मैं चूंकि थ्री से डिवाइड कर रहा हूँ तो मैं थ्री के मल्टीपल्स में ब्रेक करूँगा। सेवन को मैं ब्रेक कर सकता हूँ six plus one upon three में। सही। फिर हम क्या करेंगे, आप डिवाइड करें अलग से पहले सिक्स और थ्री को, और फिर आप डिवाइड करें वन और थ्री को। तो जब आप सिक्स को थ्री से डिवाइड करेंगे तो आपके पास आंसर आएगा टू, फिर आप डेसिमल लगा दें and one divided by by three, ये मैं आपको बता चुका हूँ ये किसके इक्वल होता है ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री थ्री। तो इसका मतलब ये कि इसका आंसर आपको जिस तरह से आ जाएगा two point three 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 करके इसका आंसर आएगा। ठीक है, एक और नंबर देख लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक नंबर है फोर्टीन और इसको आपने डिवाइड करना है थ्री से। तो फोर्टीन को अगर हमने थ्री से डिवाइड करना है तो हम फिर से ये देखेंगे कि हम फोर्टीन को किस में ब्रेक करें। हम फोर्टीन को ब्रेक करेंगे ट्वेल्व प्लस टू में। तो मैं इस तरह से इसको ब्रेक कर देता हूँ, ट्वेल्व प्लस टू और अपॉन में थ्री एज इट इज़। मैंने अगेन क्या देखा, थ्री के मल्टीपल्स देखें तो फोर्टीन से क्लोजेस्ट नंबर आपके पास ट्वेल्व है जो कि थ्री का मल्टीपल है। फिर आप क्या करें, इसको आप अलग से डिवाइड कर दें, इसको आप अलग से डिवाइड कर दें। तो जब आप ट्वेल्व को थ्री से डिवाइड करेंगे तो आपके पास आंसर आएगा फोर इंटू यानी डॉट आपके पास। फिर टू को जब आप थ्री से डिवाइड करेंगे तो ये मैंने आपको बताया कि टू अपॉन थ्री, ये नंबर्स आपको याद रखने होंगे। ये क्या होगा आपके पास सिक्स सिक्स सिक्स, तो आप यहाँ पे डेसिमल के बाद तीन डिजिट्स लिख दें। ओके, और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि किसी भी नंबर को अगर आप थ्री से डिवाइड करते हैं, अगर वो थ्री का मल्टीपल है तो कम्प्लीटली कैंसिल हो जाएगा, और अगर थ्री का मल्टीपल नहीं है तो आप हमेशा देखेंगे कि उसके डेसिमल में या तो आपके पास आएगा थ्री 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 करके या आपके पास आएगा सिक्स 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 करके, और कोई तीसरी या चौथी पॉसिबिलिटी आपके पास नहीं होती। ओके, तो ये हमने बात कर ली कि किस तरह से हम किसी भी नंबर को थ्री से डिवाइड कर सकते हैं। अब आप बड़ा नंबर भी ले सकते हैं, उसकी प्रैक्टिस आप खुद से कर लीजिएगा। हमने असल में सिर्फ ये सीखना है कि कैसे हम नंबर्स के डिवाइड करते हैं। ठीक है, चलें अब हम बात कर लेते हैं फोर की। तो अब अगर आपने किसी भी नंबर को फोर से डिवाइड करना है। तो फॉर एग्जांपल मैं एक नंबर लिख लेता हूँ विच इज़ थर्टी एट। थर्टी एट को मुझे डिवाइड करना है फोर से। तो अब आपको फोर की टेबल याद होनी चाहिए। तो मुझे क्या करना होगा, मुझे थर्टी एट को ब्रेक करना होगा। थर्टी एट को मैं ब्रेक कर सकता हूँ इस तरह से, thirty six plus two upon four में। सही है, बिल्कुल ब्रेक कर सकते हैं क्योंकि थर्टी एट से क्लोजेस्ट नंबर जो कि फोर का मल्टीपल है वो है थर्टी सिक्स, because four nine ज़ा थर्टी सिक्स। फिर आपने क्या करना है, इसको अलग से डिवाइड करना है और इसको आपने अलग से डिवाइड करना है। सही, तो जब आप थर्टी सिक्स को फोर से डिवाइड करेंगे आपके पास आएगा नाइन, और जब आप टू को फोर से डिवाइड करेंगे तो ये मैंने आपको बताया कि इसके इक्वल होता है पॉइंट फाइव के। इसका मतलब ये कि इसका आंसर है आपके पास नाइन पॉइंट फाइव। ओके, थर्टी एट को फोर से डिवाइड करेंगे, डायरेक्टली बता सकते हैं without using calculator in few seconds कि इसका आंसर है आपके पास नाइन पॉइंट सिक्स। ओके, एक और एग्जांपल देख लेते हैं। फॉर एग्जांपल आपके पास एक नंबर कुछ इस तरह से है, uh, which is forty three divided by four. Okay, तो फोर्टी थ्री को अब अगर हमने फोर से डिवाइड करना है तो अगेन हमने क्या करना होगा, हमने फोर्टी थ्री को ब्रेक करना होगा और फोर्टी थ्री को हमने ऐसे दो नंबर्स में ब्रेक करना होगा कि जो क्लोजेस्ट फोर्टी, uh, के हो, यानी फोर के मल्टीपल के क्लोजेस्ट हो। तो इसका मतलब ये कि मैं फोर्टी थ्री को ब्रेक कर सकता हूँ फोर्टी प्लस थ्री में और अपॉन में फोर एज इट इज़। तो अब आपने क्या करना होगा, फोर्टी और फोर को आप अलग से डिवाइड करें और थ्री और फोर को आप अलग से डिवाइड कर दें। तो फोर्टी को जब आप फोर से डिवाइड करेंगे तो आपके पास क्या आंसर आएगा, टेन, और थ्री अपॉन फोर, ये वैल्यू आपको याद होनी चाहिए, three upon four is zero point seven five. तो इसका मतलब ये कि इसका आंसर आएगा आपके पास टेन पॉइंट सेवन फाइव। ओके, तो इस तरीके से आप किसी भी नंबर को फोर से डिवाइड कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको एक तो फोर की टेबल अच्छे से याद होनी चाहिए ताकि आप उन दो नंबर्स को आप ब्रेक कर सकें। और ये जो मैंने आपको फोर के लिए नंबर्स बताए हैं which is one upon four, two upon four and three upon four, ये भी नंबर्स आपको अच्छे से याद होने चाहिए। सही, तो अब हम बात कर लेते हैं कि फाइव से हम कैसे डिवाइड करेंगे। तो मिसाल के तौर पे आपके पास एक नंबर कुछ इस तरह से गिवन है। फॉर एग्जांपल आपके पास एक नंबर है सेवेंटी टू और इसको आपने डिवाइड करना है फाइव से। सही, तो कैसे डिवाइड करेंगे, हमने पहले इसको ब्रेक करना होगा। हम इसको ब्रेक करेंगे सेवेंटी प्लस टू में और अपॉन में फाइव। अब मैंने इसको सेवेंटी प्लस टू में क्यों ब्रेक करा, क्योंकि सेवेंटी टू से क्लोजेस्ट नंबर जो कि फाइव का मल्टीपल है वो है आपके पास सेवेंटी, तो सेवेंटी टू था तो सेवेंटी प्लस टू लिख दिया। फिर यहाँ पे भी आपने यही काम करना है। आपने क्या करना होगा, पहले आप इसको डिवाइड करें सेवेंटी को फाइव से और फिर आप इसको डिवाइड करें, यानी टू को फाइव से डिवाइड कर दें। तो जब हम सेवेंटी को फाइव से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा आपके पास फोर्टीन डॉट, यानी आपके पास डेसिमल क्या होगा, टू अपॉन फाइव। ये वैल्यू आपको याद होनी चाहिए, two upon five is zero point four. इसका मतलब ये कि इसका आंसर क्या आ जाएगा, फोर्टीन पॉइंट फोर। तो अगर आप सेवेंटी टू को फाइव से डिवाइड करेंगे तो विदाउट यूजिंग Calculator आप इसका आंसर निकाल सकते हैं, विच इज़ फोर्टीन पॉइंट फोर। एक और एग्जांपल देख लेते हैं। फॉर एग्जांपल आपके पास एक नंबर कुछ इस तरह से गिवन है, फॉर एग्जांपल thirty four upon five. अब आपने क्या करना है, थर्टी फोर को फाइव से डिवाइड करना है। तो आप ये देखेंगे कि हम थर्टी फोर को कौन से दो नंबर्स में ब्रेक करें, बहुत आसान है। थर्टी फोर को हम ब्रेक कर सकते हैं थर्टी प्लस फोर में और अपॉन में फाइव एज इट इज़, क्योंकि अगेन थर्टी फोर से क्लोजेस्ट नंबर जो कि फाइव का मल्टीपल है दैट इज़ थर्टी। तो अब हम क्या करेंगे, हम पहले थर्टी को फाइव से डिवाइड करेंगे और फोर को फाइव से डिवाइड कर देंगे। तो आपके पास यहाँ पे क्या आएगा, थर्टी को जब आप फाइव से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा आपके पास सिक्स, और फोर को जब आप फाइव से डिवाइड करेंगे तो four upon five is zero point eight. इसका मतलब ये कि इसका आंसर आएगा आपके पास सिक्स पॉइंट एट। ओके, तो ये हमने देख लिया कि कैसे हम किसी भी नंबर को फाइव से डिवाइड कर सकते हैं। तो यही सेम मेथड इस्तेमाल करके आप ये भी जान सकते हैं या ये भी सीख सकते हैं कि कैसे आप किसी भी नंबर को सिक्स से डिवाइड कर सकते हैं, सेवन से डिवाइड कर सकते हैं या आइदर एट से डिवाइड कर सकते हैं। लेकिन आपको जो है वो नंबर्स याद होने चाहिए। कौन से नंबर्स याद होने चाहिए? अगर आप यहाँ पे एक पैटर्न देखें तो वन अपॉइंट टू के लिए यानी टू की division के लिए आपको सिर्फ एक नंबर याद रखना है, थ्री की division के लिए आपको दो नंबर्स याद रखने हैं, ठीक है, फोर की division के लिए आपको तीन नंबर्स याद रखने हैं, फाइव की division के लिए आपको चार नंबर्स याद रखने हैं, सही है। वो कौन कौन से? अगर हम फाइव की बात करें तो one upon five, two upon five, three upon five और फोर अपॉन फाइव। अच्छा, फाइव अपॉन फाइव तो फिर आपके पास क्या हो जाएगा, फाइव अपॉन फाइव तो वन हो जाएगा। फिर अगर हम आगे जाएं लेट से सिक्स अपॉन फाइव, तो सिक्स अपॉन फाइव के लिए आपको याद नहीं रखना, आप फिर ब्रेक कर लेंगे क्योंकि आपके पास सिक्स जो है वो फाइव से बड़ा नंबर है, तो आप इसको five plus one upon five करके ब्रेक कर सकते हैं, सही है। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया कि किस तरीके से आप किसी भी नंबर को बड़ी आसानी से विदाउट यूजिंग Calculator आप आइदर टू से, थ्री से, फोर से, फाइव से या किसी भी नंबर से डिवाइड कर सकते हैं। और एक और चीज़ आप ये देख सकते हैं कि जब कभी भी आप किसी भी नंबर को टू से डिवाइड करेंगे, या तो वो कम्प्लीटली कैंसिल हो जाएगा, आपके पास एक होल नंबर आएगा, या आपके पास पॉइंट फाइव करके आंसर आएगा।
सही, जो कि हमने यहाँ देखा कि 25 को 2 से डिवाइड करा, चूँकि 25 2 से कम्प्लीटली कैंसिल नहीं होता तो ये 12.5 आया। 31 को 2 से डिवाइड करा, 31 is again not divisible by 2, इसका आंसर क्या आया आपके पास 15.5, यानी डेसिमल में आपके पास आएगा 0.5। सही, अगर हम 3 की बात करें तो 3 में अगर तो नंबर पूरा का पूरा डिवाइड हो रहा है तो तो ठीक है, लेकिन अगर कम्प्लीटली डिवाइड नहीं हो रहा, उसका मल्टीपल नहीं है वो, तो आप क्या कर देखेंगे कि आपके पास नंबर्स या तो 0.333 करके आएगा या 0.666 करके आएगा आपके पास डेसिमल पार्ट के अंदर। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं सेवन अपॉन थ्री को हमने डिवाइड करा, आंसर आया 2.333 और फोर्टीन अपॉन थ्री में आया 4.666। डेसिमल में इसके अलावा कभी भी नंबर्स नहीं आते। यही सेम बात आप देख सकते हैं 4 के लिए भी और 5 के लिए भी। 4 के लिए आपके पास या तो कम्प्लीटली डिवाइड होगा या आएगा आपके पास 0.25 या 0.5 या 0.75, और अगर हम 5 की बात करें तब भी ऐसा ही होगा। So this is it for this lecture. इस लेक्चर में हमने short trick of division सीखी है। सो, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।